नमस्कार, the credible history के इस नए एपिसोड में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज 6 मई है, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो ये 6 मई है और 1861 में 6 मई को पंडित motilal nehru का जन्म हुआ था। आमतौर पे पंडित motilal nehru को jawaharlal nehru के पिता के रूप में जाना जाता है, लेकिन अपने आप में वो एक बड़ी पर्सनालिटी थे। आज़ादी की लड़ाई में एक महत्वपूर्ण भूमिका उन्होंने निभाई थी और इसलिए मुझे लगा कि आज उनके जीवन के बारे में, उनके कामों के बारे में थोड़ा सा आपको बताऊं। nehru परिवार की जब भी बात होगी, चाहे वो jawaharlal nehru की बात हो, चाहे motilal nehru की बात हो, तो पुरखों की बात जरूर करनी पड़ती है, क्योंकि आप जानते हैं कि उनके बारे में ढेरों कहानियां फैलाई जाती हैं। तो हस्बे मामूल किस्सा यह है कि 1716 में राज कौल नाम के एक कश्मीरी पंडित कश्मीर से दिल्ली आए। फर्रुख सियार का उस समय शासन था, जहां उनको एक नहर के किनारे छोटी सी जागीर दी गई। लेकिन आप जानते हैं कि फर्रुख सियार की हत्या कर दी गई। वो दौर ही वो था जिसमें मुगल शासन लगातार पतन की ओर जा रहा था, शासकों की ताकत लगातार कम हो रही थी। तो फर्रुख सियार की हत्या के बाद जो लोग शासन में आए, राज कौल उनके प्रिय नहीं बन सके और जो जागीरदारी उनकी थी धीरे-धीरे उनसे छीनी जाने लगी और तीसरी पीढ़ी आते आते सिर्फ कुछ जमींदारी राइट्स रह गए। इस तीसरी पीढ़ी में दो लोग थे, दो बेटे थे उन तीसरी पीढ़ी में, एक मनसाराम कौल और एक साहेब कौल। मनसाराम कौल के दो बेटे थे, लक्ष्मी नारायण कौल और गंगाधर कौल। लक्ष्मी नारायण कौल और गंगाधर कौल के आते आते मैंने आपको बताया कि जागीरदारी जो थी, जो जमींदारी राइट्स थे, वो इतने कम हो गए थे कि उससे काम चलाना आसान काम नहीं था। दोनों लोगों ने अच्छी शिक्षा प्राप्त की थी। तो लक्ष्मी नारायण कौल ने क्या किया कि सबसे पहले वकालत सीखी और मुगल कोर्ट में ईस्ट इंडिया कंपनी के पहले वकील हुए। गंगाधर कौल पुलिस में गए और बहादुर शाह जफर के जमाने में दिल्ली के सदर कोतवाल हुए। लेकिन तभी उसके बाद आ गया अठारह सौ सत्तावन। अठारह सौ सत्तावन के बलवे में दिल्ली में जान बचाना मुश्किल था, तो गंगाधर कौल ने यह डिसाइड किया कि आगरा चला जाए। तो अपनी सारी संपत्ति, मालो, अहबाब सब यहां छोड़कर जो कुछ ले सकते थे वो साथ में लेकर वो आगरा चले गए। आगरे में जाकर अपनी जिंदगी उन्होंने शुरू ही की थी अभी कि 34 साल की उम्र में मार्च 1861 में उनकी मृत्यु हो गई। जब उनकी मृत्यु हुई तो motilal nehru अभी भी गर्भ में थे मां के, और उनकी मृत्यु के कोई ढाई तीन महीने बाद, जैसा मैंने बताया, 6 मई 1861 को motilal nehru जी का जन्म हुआ। आप समझ सकते हैं कि परिवार लखनऊ से बिखर के गया था। अक्सर motilal nehru की जब बात होती है तो यही बात होती है कि बहुत रईस थे, बहुत पैसे वाले थे, ये था, उस पर भी बात करूंगा मैं। लेकिन उनके बचपन का जो संघर्ष था उसके बारे में अक्सर लोगों को जानकारी नहीं होती है। आप समझ सकते हैं, दो बेटे जो गंगाधर कौल के थे या motilal nehru के दो बड़े भाई थे, वही सहारा थे। मां जिसका पति 34 साल की उम्र में, जेवरानी देवी उनकी मां का नाम था, जिसका पति 34 साल की उम्र में गुजर गया हो, आप समझ सकते हैं उसके ऊपर क्या गुजर रही होगी। और ऐसे माहौल में गरीबी, मुफलिसी और परेशानी में motilal nehru इस दुनिया में आते हैं। लेकिन अच्छी बात यह थी कि जो दो उनके बड़े भाई थे वो काबिल लोग थे, परिवार को साथ लेकर चलने वाले थे। उन्होंने मां या बहन या ये जो सद्यजात शिशु था, जो छोटा सा बच्चा था motilal nehru, इसको अकेला नहीं छोड़ा, इसको उचित शिक्षा देने और पढ़ाने लिखाने की कोशिश की। motilal nehru के जो दो बड़े भाई थे, पहले थे बंसीधर nehru और दूसरे थे नंदलाल nehru. बंसीलाल nehru चूंकि पढ़े लिखे थे और उर्दू जानते थे, फारसी जानते थे, तो उन्होंने नौकरी कर ली स्थानीय कोर्ट में, फैसला जो पढ़ के सुनाते हैं उसकी नौकरी उन्होंने कर ली। और उसके बाद भी उनकी प्रगति लगातार जारी रही और एडिशनल जज बनकर वो रिटायर हुए। लेकिन जो दूसरे भाई थे उन्होंने ये डिसाइड किया, उनको नौकरी मिली खेतड़ी के राजकुमार के यहां। खेतड़ी राज्य में गए वो और वहां सबसे पहले उनको शिक्षक की नौकरी मिली। उसके बाद वहां के जो राजकुमार थे उनके वो प्राइवेट सेक्रेटरी हुए और बाद में दीवान के पद तक पहुंचे। तो बंसीधर की जो नौकरी थी, बड़े भाई थे, कोर्ट में कभी यहां ट्रांसफर होता था, कभी वहां ट्रांसफर होता था। उन्होंने छोटे भाई को यह जिम्मेदारी दी कि तुम motilal nehru को पढ़ाओ लिखाओ। तो खेतड़ी के राजघराने में जहां उनके बड़े भाई दीवान थे, वहां motilal nehru की शिक्षा दीक्षा हुई और जो शिक्षक राजकुमारों को पढ़ाते थे वही motilal nehru को भी पढ़ाते थे। तो बहुत कम उम्र में उनको अरबी और फारसी का अच्छा ज्ञान हो गया। लेकिन 30 नवंबर 1870 में खेतड़ी के जो राजकुमार थे, राजा थे फतेह सिंह, उनकी दिल्ली में मृत्यु हो गई। उसके बाद वहां जो सत्ता संघर्ष चला उसमें नंदलाल को समझ में आ गया कि यहां पर अब मेरे लिए कोई जगह नहीं है। उन्होंने वकालत सीख ली थी और वो वहां से निकलकर इलाहाबाद आ गए, जहां पर नया नया हाई कोर्ट खुला था और इलाहाबाद में वकालत करने लगे। motilal nehru अपने बड़े भाई बंसीधर के पास कानपुर में आ जाते हैं और कानपुर में पढ़ाई शुरू करते हैं।
इस बीच में उनका म्योर कॉलेज इलाहाबाद में एडमिशन भी होता है, वहां पढ़ाई भी शुरू करते हैं। वो फर्स्ट ईयर का एग्जाम था, फर्स्ट पेपर उन्होंने दिया और उनको लगा कि पेपर बहुत खराब हो गया है, तो उसके बाद उन्होंने परीक्षा ही नहीं दी। जबकि रिजल्ट निकला तो मालूम चला कि फर्स्ट पेपर उनका काफी अच्छा हुआ था और बाकी परीक्षा देते तो शायद वो पास हो जाते। लेकिन इस तरह उनकी पढ़ाई छूट गई और जब पढ़ाई छूट गई तो एक बार फिर वो कानपुर आ गए। वहां पे पृथ्वीनाथ एक कश्मीरी पंडित थे जो पारिवारिक मित्र थे इनके और वकील थे, उनके साथ इन्होंने वकालत सीखनी शुरू कर दी। अठारह सौ तिरासी का वो साल था जब उन्होंने वकालत सीखनी शुरू की। तीन साल एज एन अप्रेंटिस उन्होंने कानपुर में काम किया और उसके बाद उनके अपने भाई नंदलाल के पास वो अठारह सौ छियासी में इलाहाबाद आ गए। इलाहाबाद में जब उन्होंने प्रैक्टिस शुरू की तो बताते हैं कि पहली फीस जो उनको मिली थी वो सिर्फ पांच रुपए मिली थी। लेकिन काम शुरू हुआ, नंदलाल जी थे तो काम मिलने लगा। लेकिन दुर्भाग्य ने यहां भी पीछा नहीं छोड़ा और एक साल बाद अठारह सौ सत्तासी, अठारह सौ सत्तासी में नंदलाल जी की मृत्यु हो जाती है। उनके पांच बेटे, दो बेटियां और पत्नी थी और नंदलाल जी की डेथ हो गई। तो आप सोचिए वो सारी जिम्मेदारी युवा मोतीलाल के कंधों पर पड़ जाती है। मोतीलाल की पहली शादी जो हुई थी वो बहुत कम उम्र में हुई थी। एक बेटा हुआ था लेकिन पत्नी की डेथ हो गई थी। तो उनकी दूसरी शादी जो हुई वो स्वरूप रानी थुस्सू से हुई। ये परिवार अभी हाल में ही कश्मीर से नॉर्थ इंडिया में आया था और स्वरूप रानी थुस्सू से उनकी शादी हुई, यानी अपनी पत्नी, भाई की पत्नी, भाई के पांच बच्चे, दो बेटियां, ये सारा परिवार अब motilal nehru के भरोसे था। motilal nehru ने जान लगा दी इस पूरे परिवार को पालने और अपने जीवन स्तर को बेहतर करने की। कहते हैं कि पांच रुपए प्रति केस से शुरुआत करने वाले जो motilal nehru थे, पांच साल के अंदर स्थिति यह हुई कि उस जमाने में दो हजार रुपए महीना कमाना उन्होंने शुरू कर दिया था, जो हिंदुस्तान में किसी के लिए भी बहुत बड़ी रकम थी। इसी प्रक्रिया में धीरे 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 motilal nehru एक महत्वपूर्ण वकील होते गए और साथ में इलाहाबाद और उस समय जो यूनाइटेड प्रोविंस यूपी को कहा जाता था उसकी एक महत्वपूर्ण पर्सनालिटी के रूप में भी उभरना शुरू हुए। आप जानते हैं चौदह नवंबर अठारह सौ नवासी को पंडित jawaharlal nehru उनके घर पैदा हुए। फिर एक बेटी पैदा हुई। उन्नीस सौ पांच में एक और बेटा उनको पैदा हुआ था। गजब का संयोग है कि चौदह नवंबर के दिन ही, लेकिन वो कुछ ही दिन में उसकी मृत्यु हो गई। तो दो बेटियां, jawaharlal nehru, पांच बच्चे इस भाई के, नंदलाल जी के पांच भाई, बच्चे, उनकी पत्नी, अपनी पत्नी, ये पूरा परिवार जो था उसको motilal nehru संभाल भी रहे थे, वकालत में जबरदस्त मेहनत भी कर रहे थे और धीरे-धीरे उनकी जो आर्थिक स्थिति है वो लगातार बेहतर होती जा रही थी। motilal nehru को हमेशा ये लगता था कि इन बच्चों को शिक्षा दीक्षा माहौल बेहतर मिलना चाहिए। तो अठारह सौ सत्तासी में अपने भाई की मृत्यु के कुछ दिन बाद ही वो इलाहाबाद में जो घनी बस्ती में घर था उसको छोड़कर नाइन एल्गिन रोड, जो वहां पर एक तरह से सबसे इंपॉर्टेंट ऑफिसर्स और बाकी सारे लोग रहते थे, वहां पर रहने चले आए थे। वहां पर उन्होंने किराए का मकान लिया था। लेकिन 1900 में उन्होंने एक चर्च रोड, जो भारद्वाज आश्रम के बिल्कुल पास था, उसको खरीदा उन्नीस हजार रुपए में मुरादाबाद के कुंवर परमानंद से। मुरादाबाद के कुंवर परमानंद ने यह जो मकान था वो सर सैयद अहमद के बेटे से खरीदा था। काफी बड़ा मकान था और लोग कहते हैं कि उस जमाने के हिसाब से उन्नीस हजार रुपए उसकी बड़ी कम कीमत थी। कारण यह था कि लंबे समय से उस मकान में कोई मरम्मत का काम नहीं हुआ था, टूटा फूटा था। वो मकान उन्होंने लिया और उस मकान को बहुत खूबसूरत रेजिडेंस में बदला, जिसको आप सब जानते हैं कि आनंद भवन कहा जाता है। वो आनंद भवन था जिसमें न केवल नंदलाल जी के पांच बेटे, उनकी बेटियां, उनकी पत्नी, इनकी अपनी पत्नी, अपनी बेटियां, jawaharlal nehru रहते थे, बल्कि इसके अलावा कई और ऐसे रिश्तेदार रहते थे जिनके पास खाने पीने का ठिकाना नहीं था। और motilal nehru इस बड़े से परिवार को, nehru के इस पूरे nehru परिवार को साथ लेकर चलते थे। अब तक उनकी वकालत किस तरह से जम चुकी थी, इसके बारे में एक केस पर जो चीफ जस्टिस उस जमाने के थे सर ग्रीनवुड मीज, उनका एक बयान है। वो बयान कहता है कि no lawyer in the world could have done that case better than Motilal had done. यानी वो जो केस वो सुन रहे थे उस केस के बारे में उनकी टिप्पणी थी कि दुनिया का कोई वकील इस केस को इतनी खूबसूरती से नहीं डील कर सकता था जिस तरह से motilal nehru डील कर रहे थे। लेकिन इसके साथ साथ एक और महत्वपूर्ण चीज थी जिसको समझे बिना motilal nehru और क्यों motilal nehru को बदनाम किया जाता है, इस बात को समझा नहीं जा सकता। इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में है, आप जानते हैं उत्तर प्रदेश के ब्राह्मणों का अपना तरीका होता है जिसमें नॉनवेज नहीं खाया जाता है और भी बहुत सारी चीजें होती हैं, जबकि कश्मीरी ब्राह्मण जो होते हैं उनके यहां नॉनवेज आराम से किचन में पकता है। इसमें भी motilal nehru कुछ ज्यादा ही आगे बढ़े चढ़े आदमी थे। एक केस हुआ था कश्मीरी पंडितों के बीच में, यह मामला था कि विदेश जाना उनके यहां वर्जित था। जो पहला कश्मीरी पंडित विदेश गया था उसको फिर धर्म में लिया ही नहीं गया अपने। तो motilal nehru जी के जमाने में पंडित बिशन नारायण धर थे, वो गए विदेश। विदेश से लौट के आए तो उन्होंने प्रायश्चित का भोजन भी करवा दिया, लेकिन फिर भी जो वहां की एक पंडित सभा थी उसके एक हिस्से ने कहा कि इनको अपने धर्म में नहीं लिया जा सकता है। हालत यह हुई कि पूरे जो पंडित थे, कश्मीरी पंडित जो इलाहाबाद में रह रहे थे, वो दो हिस्सों में बट गए, बल्कि यूनाइटेड प्रोविंस में जो रह रहे थे वो दो हिस्सों में बट गए, एक बिसन सभा बन गई, एक धर्म सभा बन गई। motilal nehru ने बिसन सभा का सपोर्ट किया। इसके अलावा 1899 में जब पहली बार वो विदेश जाते हैं तो वहां से लौट के आने के बाद उन्होंने कहा कि मैं प्रायश्चित वगैरह कुछ नहीं कराऊंगा। तो अब उनके समर्थन में लोग इकट्ठा हुए और एक मोती सभा बनी जिसका उन्होंने नाम दिया सत्य सभा। और उन्होंने कहा कि इस तरह की जो बेवकूफी है जिसमें विदेश जाने पर आप प्रतिबंध लगा रहे हैं, ये तो हमारे समाज को और पिछड़ा बनाएगी।
और उसके बाद से धीरे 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 इस तरह की प्रथा कश्मीरी पंडितों के बीच में खत्म हो गई। एक और मजेदार मैं आपको बात बताऊं, एक हुए हैं पंडित आनंद कौल बमजाई। पंडित आनंद कौल बमजाई के बारे में मैं आपको बता दूं कि वो पहले कश्मीरी पंडित थे जिन्होंने अंग्रेजी में एक किताब लिखी कश्मीरी पंडितों के बारे में। उस किताब का नाम है कश्मीरी पंडित्स। आप सर्च करेंगे कश्मीरी पंडित्स बाय आनंद कौल बमजाई तो आपको आराम से मिल जाएगी। उस किताब में उन्होंने अपने समय के महत्वपूर्ण कश्मीरी पंडितों के बारे में लिखा है और उसमें motilal nehru का नाम बेहद सम्मान से लिया गया है। यानी वो अपने समाज के अंदर जो कुरीतियां थी उनसे भी लड़ रहे थे और लगातार एक आधुनिक सोच की तरफ बढ़ रहे थे। फिर आप कहेंगे इन सब के बीच एक गुलाम देश में क्या वो कुछ नहीं कर रहे थे? नहीं। इन सारी परेशानियों के बावजूद आप सोचिए अठारह सौ सत्तासी में उनके भाई की डेथ आ गई थी, डेथ हुई थी, सारी जिम्मेदारियां उनके सर पे पड़ी थी, लेकिन अठारह सौ अट्ठासी में, 1888 में इलाहाबाद में जब कांग्रेस की सभा हुई तो उसमें वो एक डेलीगेट के रूप में शामिल हुए। 1889 में बंबई में फिर जो कांग्रेस की कांग्रेस हुई उसमें सब्जेक्ट कमेटी के मेंबर चुने गए। अठारह सौ इक्यानवे में नागपुर में जो कांग्रेस हुई उसमें भी वो डेलीगेट, डेलीगेट चुने गए और फिर जो सब्जेक्ट कमेटी थी उसके भी सदस्य चुने गए। 1892 में इलाहाबाद में हुई तो जो रिसेप्शन कमेटी बनी थी उसके सेक्रेटरी चुने गए और कहा जाता है कि उस जमाने में इतनी शानदार कांग्रेस हुई थी कि लोगों को आश्चर्य होता था। तो वो लगातार कांग्रेस के साथ जुड़े हुए थे लेकिन मॉडरेट थे। जाहिर तौर पे अभी देश की आजादी की बात उस तरह से नहीं हो रही थी, अभी बाकी सारी चीजें बहुत तेज जो होती हैं वो नहीं हो रही थी, लेकिन समाज सुधार और इन सारी चीजों से motilal nehru जुड़े हुए थे। फिर उसके बाद अगला जो 10 साल है अठारह सौ बानवे से लेके आप समझिए 1904 तक, वो कांग्रेसेस में नहीं गए, अपने काम काज में और बाकी सारी चीजों में वो बिजी रहे, स्थानीय स्तर पे जो कुछ था वो था, बाहर नहीं गए वो। लेकिन 1905 में जब बनारस कांग्रेस हुई तब वो गए। क्यों गए? क्योंकि 1904-5 में आप जानते हैं बंगाल के विभाजन की बात हुई थी। 1904 के कांग्रेस में बहुत हंगामा हुआ था, एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट जो दो ग्रुप थे उनके बीच में बहुत बहस हुई थी। तो 1905 में जो बनारस कांग्रेस हुई थी उसमें वो गए और मॉडरेट्स की तरफ से गए। फिर 1906 की भी कलकत्ता कांग्रेस में वो गए और मॉडरेट्स की तरफ से गए। तो अगर कोई किसी को यह लगता है कि jawaharlal nehru का पिता होने के चलते उनको महत्व मिला, तो आप ये समझिए कि jawaharlal nehru जब पैदा नहीं हुए थे तब से वो कांग्रेस में शामिल हो रहे थे और कांग्रेस के एक महत्वपूर्ण व्यक्ति के रूप में उनको देखा जा रहा था। 29 मार्च 1907 को यूपी जो उस जमाने में यूनाइटेड प्रोविंस था, उसकी पहली एक प्रोविंशियल मीटिंग हुई, राज्य स्तरीय कांग्रेस की मीटिंग हुई। उस मीटिंग की अध्यक्षता की थी motilal nehru ने। लेकिन तब तक motilal nehru मॉडरेट थे। जब आप jawaharlal nehru और motilal nehru के बीच के पत्राचार पढ़ते हैं तो आपको समझ में आता है कि पिता पुत्र में एक तरह का टसल चल रहा था। jawaharlal nehru अपनी उम्र के हिसाब से रेडिकल थे, वो लगातार रेडिकल बातें कर रहे थे, अंग्रेजों को भारत से निकालने की बात करनी चाहिए, पूर्ण पूर्ण स्वाधीनता की बात करनी चाहिए। motilal nehru अभी कॉन्स्टिट्यूशनल जो तरीके होते हैं उनसे काम करने की बात कर रहे थे, डोमिनियन स्टेटस की बात कर रहे थे और इस तरह की चीजें कर रहे थे। इसी बीच में एक पारिवारिक घटना हुई। आप जानते हैं jawaharlal nehru जब इंग्लैंड से पढ़ के आए तो उनकी शादी करनी थी, तो motilal nehru, उनकी पत्नी स्वरूप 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 रानी और jawaharlal nehru के बीच में एक तरह का टसल चल रहा था कि लड़की कैसी होनी चाहिए। jawaharlal nehru चाहते थे कि खूब पढ़ी लिखी लड़की हो, माँ चाहती थी बहुत सुंदर लड़की हो, motilal nehru चाहते थे प्रतिष्ठित परिवार की लड़की हो। और कश्मीरी पंडितों में उस समय चूंकि लड़कियां बहुत पढ़ती लिखती नहीं थी तो बहुत पढ़ी लिखी लड़की मिलना मुश्किल था। अंततः 8 फरवरी 1916 को दिल्ली में रहने वाले कश्मीरी पंडित, जो एक बड़े व्यापारी थे, पंडित जवाहरमल की बेटी कमला कौल से शादी होती है jawaharlal nehru की। दिल्ली में यह शादी हुई थी, कहते हैं एक महीने तक रिसेप्शन चला था। लेकिन 1917 में और भी घटनाएं हुई। प्रथम विश्व युद्ध में भारत ने, भारत के जो कम से कम संवैधानिक लोग थे, मॉडरेट्स थे, उन सब ने इंग्लैंड को सपोर्ट किया था और बदले में उम्मीद की जा रही थी कि विश्व युद्ध के बाद स्वशासन दिया जाएगा। लेकिन अंग्रेज टाल मटोल कर रहे थे, सीधा कोई जिस तरह के स्वशासन की बात कर रहे थे उसका कोई अर्थ नहीं था। तो होम रूल लीग मूवमेंट शुरू हुआ। जब होम रूल लीग मूवमेंट शुरू हुआ, एनी बेसेंट ने, उधर तिलक ने, इन सब लोगों ने होम रूल लीग मूवमेंट शुरू किया, तो motilal nehru शुरू में उसके पक्ष में नहीं थे, जबकि jawaharlal nehru home rule league को लेके बहुत ज्यादा एक्साइटेड थे। लेकिन जब एनी बेसेंट को गिरफ्तार कर लिया गया और होम रूल लीग का दमन शुरू हुआ तो motilal nehru एकदम से बदलते हैं और होम रूल लीग के समर्थन में आते हैं। 5 फरवरी 1917 को वो एक अखबार निकालना शुरू कर चुके थे, द इंडिपेंडेंट लीडर नाम से एक हिंदी में अखबार पहले से निकल रहा था जिसको आर्थिक सहयोग वो करते थे। इसमें वो लगातार आर्टिकल्स लिखना शुरू करते हैं और ये मॉडरेट से और रेडिकल में धीरे-धीरे motilal nehru का परिवर्तन होता है। महात्मा गांधी के साथ उनकी लगातार मुलाकातें होती हैं और दोनों के बीच की एक बॉन्डिंग बनती है। इसके बाद आप जानते हैं कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट शुरू होता है। नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में motilal nehru शामिल होते हैं और गिरफ्तार भी होते हैं।
लेकिन 1922 में चौरी चौरा कांड के बाद जब महात्मा गांधी असहयोग आंदोलन को वापस लेते हैं तो जो लोग सबसे तीखे शब्दों में विरोध करते हैं उनमें से एक थे motilal nehru. jawaharlal nehru ने भी इसका विरोध किया था, सुभाष बोस ने भी किया था, क्रांतिकारियों ने तो किया ही था। कितना शानदार आंदोलन चल रहा था, कुछ लोगों की गलतियों से आपने क्यों रोक दिया। महात्मा गांधी का कहना था कि अगर ऐसी गलतियों को नजरअंदाज किया गया तो यह आंदोलन हिंसक हो जाएगा और अपने नतीजे पे नहीं पहुंचेगा। लेकिन motilal nehru और बाकी सारे लोग इससे सहमत नहीं हुए। motilal nehru तो और आगे बढ़े और उन्होंने गांधी जी को एक बहुत तीखा पत्र लिखा। इसके बाद कुछ दिनों तक गांधी जी और उनके रास्ते अलग-अलग होते हैं। काउंसिल चुनाव में हिस्सा ले कि ना ले, इनको लेकर राय विभाजित होती है। महात्मा गांधी का कहना था कि काउंसिल चुनाव में हमको हिस्सा नहीं लेना चाहिए। इसी सवाल पर motilal nehru कांग्रेस के भीतर एक स्वराज पार्टी बनाते हैं। मजेदार बात यह है कि jawaharlal nehru जो उनके बेटे थे वो इस स्वराज पार्टी में शामिल नहीं होते हैं। खैर, स्वराज पार्टी चुनाव लड़ती है, यूपी की काउंसिल के लिए motilal nehru चुने जाते हैं और वो यूपी की काउंसिल में जाते हैं। लेकिन काउंसिल में क्या करते हैं, मार्च 1926 में काउंसिल के अंदर वो ये सवाल उठाते हैं कि जैसे ऑस्ट्रेलिया और बाकी सारी जगहों को डोमिनियन स्टेटस दिया गया है, वैसा डोमिनियन स्टेटस हमें दिया जाए और उसके लिए संविधान निर्माण की प्रक्रिया शुरू की जाए। जाहिर है इस बात को नहीं माना जाता है, ये बात असेंबली में रिजेक्ट हो जाती है। उसके बाद वो असेंबली से बाहर निकल आते हैं और बाहर निकल निकलकर एक रिपोर्ट बनाते हैं, एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाते हैं इस तरह के डोमिनियन स्टेटस के लिए, जिसको nehru रिपोर्ट कहा जाता है। nehru रिपोर्ट को लेकर बहुत सारे विवाद हैं, बहुत सारे लोग इसको माने, बहुत सारे लोग नहीं माने। कुछ लोगों का यह कहना था कि पूर्ण स्वाधीनता की बात करनी चाहिए। जिन्ना को यह लगता था कि इसमें मुसलमानों के लिए जितना होना चाहिए वो नहीं है। लेकिन एक डॉक्यूमेंट के रूप में आप कह सकते हैं कि भारत में जो संविधान निर्माण की प्रक्रिया शुरू हुई उसमें nehru रिपोर्ट एक बेहद इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। धीरे-धीरे उनकी उम्र बढ़ रही थी, बाकी संघर्ष में लगातार लगे ही हुए थे। वकालत जो उनकी शानदार चल रही थी, धीरे-धीरे उन्होंने काफी कम कर दिया था। जो शानदार आनंद भवन उन्होंने बनाया था वो कांग्रेस को दफ्तर के रूप में दान कर दिया और खुद एक दूसरे घर में चले गए। उस भवन को नाम दिया गया स्वराज भवन, जो दान किया था उन्होंने। जिस घर को, जिस घर में वो गए वो उसको फिर से आनंद भवन उसका नाम रखा गया। बार-बार गिरफ्तारियां, आप जानते हैं कि उनकी पत्नी भी गिरफ्तार हुई, nehru तो बार-बार गिरफ्तार होते रहते थे, बेटियां भी गिरफ्तार हुई। पूरा परिवार आजादी की लड़ाई में लगा रहा और जो शानदार विलायती सूट पहनते थे, जूते पहनते थे, उसकी जगह पर कुर्ता पजामा, धोती कुर्ता, इस तरह की खादी का धोती कुर्ता, ये सारा कुछ पहनना शुरू किया उन्होंने। एक बड़ा किस्सा है जो बार बार दोहराया जाता है कि जब वो आंदोलनों में थे तो घर होने के बावजूद जमीन पर सोने की प्रैक्टिस करते थे। किसी ने पूछा कि आप जमीन पर क्यों सो रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि जब हम आंदोलन में जाएंगे तो जेल भी जाना होगा, इसलिए जेल में जाने की प्रैक्टिस पहले से कर लेना जरूरी है। इसी बीच में आप जानते हैं कि गिरफ्तार किया गया भगत सिंह को असेंबली बम कांड के बाद। motilal nehru उन पहले नेताओं में से थे जिन्होंने विधानसभा में रहते हुए इस चीज का विरोध किया। कई बार वो जेल में मिलने गए भगत सिंह से और भगत सिंह को बचाने के लिए जो कोशिश कर सकते थे वो की। ये समय आते आते jawaharlal nehru धीरे धीरे महत्वपूर्ण नेता के रूप में उभर चुके थे और जब नमक सत्याग्रह शुरू होता है तो उस समय पिता और पुत्र को एक साथ गिरफ्तार किया जाता है, दोनों लोग जेल में होते हैं। लेकिन motilal nehru की तबीयत काफी जब बिगड़ गई तो उनको जेल से रिहा किया गया। बाद में jawaharlal nehru और महात्मा गांधी दोनों को रिहा किया गया और 6 फरवरी 1931 को जेल यात्रा की वजह से जो उनकी तबीयत खराब हुई थी उसकी वजह से उनकी जब डेथ हुई तो सिरहाने एक तरफ jawaharlal nehru थे, एक तरफ महात्मा गांधी थे। तो ये कहानी motilal nehru की है, जिनके बारे में बहुत सारे किस्से गढ़े गए, जिनको हमेशा ऐसे पेश किया गया जैसे मुंह में चांदी का चम्मच लेके पैदा हुए। मैंने बताने की कोशिश की उनकी जिंदगी की कहानी कि किस तरह जब वो पैदा हुए तो उसके 2 महीने पहले उनके पिता मर चुके थे। दिल्ली का घर छोड़ के आगरे में आके नए सिरे से बसने की कोशिश कर रहे थे। 2 बड़े भाई थे जो अपने लिए दाल रोटी कमाने की कोशिश कर रहे थे और उन सब के बीच संघर्ष करते हुए गरीबी से निकलकर motilal nehru ने अपने लिए जगह बनाई। इलाहाबाद में बहुत नीचे से शुरुआत करके, मैंने बताया पहले केस का उनको 5 रुपए मिला था, वहां से शुरुआत करके हिंदुस्तान के सबसे सफल वकीलों में हुए, शानदार घर बनवाया, शानदार लाइफ जी रहे थे। लेकिन उसके बाद आजादी की लड़ाई में शामिल हुए, अपना घर कांग्रेस को दान कर दिया, सूट की जगह खद्दर का धोती कुर्ता पहनना शुरू किया और जेल यात्राएं रेगुलर हो गईं। अंत में एक जेल यात्रा में बुरी तरह से बीमार पड़ने के बाद 6 फरवरी 1931 को उनकी मृत्यु हुई। motilal nehru अगर आगे पीछे कुछ ना जोड़ा जाए, ना उनके पुत्र के बारे, बारे में बात की जाए, ना पिता के बारे में बात किया जाए, तो अपने आप में आज़ादी की लड़ाई के उन लोगों में शामिल हैं जिन्होंने अपना सब कुछ दांव पर लगाकर देश की आज़ादी के लिए लड़ने का काम किया। आज के लिए इतना ही। आगे ऐसे ही किसी और क्रांतिकारी पर, देशभक्त पर बात करेंगे। शुक्रिया।